पानीपत में एक बच्चे के अपहरण का मामला सामने आता है। 24 घंटे बाद भी पुलिस के हाथ अभी तक खाली है। परिवार को जानने वाले एक शख्स पर ही पुलिस को पूरा पूरा शक है, यानी कोई ना कोई नजदीकी परिवार का है जो इस पूरे मामले में संलिप्त हो सकता है। पुलिस ने बच्चे की तलाश में सर्च अभियान चलाया। बराना गांव में घर घर तलाशी ली जा रही, आसपास के गांव में भी तलाशी ली जा रही है। एसएचओ की ओर से ये जानकारी दी गई। ये पूरा मामला बराना गांव का है, पानीपत का एक बराना गांव में, जहां पर एक परिवार में एक बच्चे का अपहरण हो जाता है। उसके बाद पूरा परिवार चिंता में होता है और ये चिंता का विषय होना भी चाहिए, क्योंकि छोटे बच्चे का अपहरण हो जाना, ये बाकी जो लोग हैं, बाकी जो परिवार है, उनको भी कोई न कहीं ना कहीं बड़ा डर जरूर सता रहा होगा। और साथ ही हमारे साथ हमारे संवाददाता प्रदीप रेड्डू भी इस वक्त जुड़ने जा रहे हैं, उनसे हम जानकारी लेंगे इस पूरे मामले को लेकर। प्रदीप, ये जो मामला सामने आया, ये मामला काफी हैरान करता है। इस मामले को लेकर एक और बात सामने आ चुकी है कि कोई ना कोई नजदीकी जरूर है। फिलहाल अपडेट क्या इस मामले को लेकर वो आपसे जानना चाहेंगे।
पूरे 24 घंटे से ज़्यादा का वक्त हो चुका है और हम तस्वीरों के माध्यम से दिखाना चाहेंगे कि जो पुलिस की जो टीम है वो लगातार यहाँ पर सर्चिंग अभियान चलाए हुए है, जहाँ पर जिस लोकेशन के पास जो चिट्ठी बरामद की गई थी उस लोकेशन पर हम मौजूद हैं। उसी घर के अंदर पुलिस की टीमें यहाँ पर है, तेरह सतारह थाना की, और जो सीआईए है, सीआईए वन और टू दोनों टीमें लगातार इस केस को गंभीरता से देखते हुए इस इन्वेस्टिगेशन कर रही है, पूछताछ कर रही है परिवार से। लेकिन वो लोकेशन मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा कि देखिए यहाँ पर वो चिट्ठी बरामद की गई थी। यहाँ पर एक पॉलीथीन के अंदर वो कागज़ था और यहाँ पर फेंका जाता है या रखा जाता है, वो अभी सस्पेंस बना हुआ है। उसके अंदर लिखा हुआ था कि आप लोग 15 लाख रुपए का इंतजाम करें, पुलिस को कोई सूचना ना दे, अगर सूचना दी गई तो बच्चे के साथ गलत कर दिया जाएगा। और उसमें यह भी बाकायदा कहा गया था अगर पैसे का इंतजाम हो जाता है तो घर के बाहर एक्स लिख सकते हैं, एक्स लिखकर जो कोड वर्ड दिया गया था, देखिए ये वो कोड वर्ड है जो उस चिट्ठी में था एक्स, और जो परिवार वालों की तरफ से लिख दिया गया एक्स पैसा तैयार। तो परिजन परेशान है, पूरा गांव पूरी रात है, पूरी रात से जो पुलिस की टीमें है वो दबिश दे रही है, नाकेबंदी कर दी गई है चारों तरफ से, और एक एक घर की यहाँ पर तलाशी की जा रही है। तो सामने यहाँ पर आप देख सकते हैं पुलिस और सीआईए की टीमें गहनता से जांच कर रही है, क्योंकि इसी जगह पर वो चिट्ठी बरामद की गई थी। तो हम परिवार के लोगों से भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि अब तक 24 घंटे से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, क्या अभी तक कोई सबूत मिले? किस वक्त की घटना है जी, कैसे हुआ था ये, कैसे पता लगा
कल ग्यारह बजे की बात है।
जी? कहाँ बताइए, चिट्ठी कहाँ से मिली?
चिट्ठी यहीं से मिली थी सामने से।
अच्छा, क्या कुछ लिखा हुआ था?
उसमें लिखा था भाई पंद्रह लाख रुपए चाहिए, पंद्रह लाख रुपए अगर तैयार हो जाए तो घर के बाहर गेट पे लिख दियो और भाई पैसा तैयार है और कांटे का निशान लगा दियो।
आखिरी बार जो रौनक था वो कहाँ पर, किस लोकेशन पर देखा गया था, कहाँ मिला था? कि टंकी के
वहीं पानी की टंकी वो खेड़ के पास में देखा गया था ग्यारह बजे लास्ट टाइम, उसके बाद नहीं मिला जी।
अच्छा, घटना को 24 घंटे से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, कोई कोई सबूत वगैरह कोई मिला कुछ पुलिस को?
नहीं, कोई सुराग नहीं मिला जी। अब
पुलिस की कार्रवाई से संतुष्ट है या फिर और तेज कार्रवाई?
पुलिस पुलिस अपनी कार्रवाई कर रही है जी, बाकी
जी।
टाइम पे सारे सी आई सी आई वाले सब आ रहे हैं जी, अभी तक कोई सुराग नहीं मिल रहा है जी।
आप क्या लगते हो रौनक के?
मैं उनके मामा जी हूँ जी।
मामा जी।
हाँ जी।
तो ये रौनक के मामा हैं हमारे साथ, इन्होंने कहा कि पुलिस प्रशासन अपना कार्य कर।
जी प्रदीप, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जानकारी दी है। और इस पूरे मामले को लेकर देखने वाली बात है कि आखिरकार कब तक बच्चे की तलाश हो जाती है और उम्मीद करेंगे कि बच्चा सकुशल हो, क्योंकि 15 लाख रुपए की फिरौती मांगी गई। लेकिन सबसे अहम सवाल ये है इस पूरे मामले को लेकर कि कोई परिवार का नज़दीकी है जिस पर पुलिस का भी शक है। जल्द ही परतें खुलेंगी तो सब कुछ सामने होगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि बच्चा सकुशल हो।